नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agri Akash पे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मई और जून के महीने में मूली की सफल खेती कैसे की जा सकती है, उसके लिए हमारे पास क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए, जैसे कि मिट्टी कैसी होनी चाहिए, कौन-कौन सी मिट्टियों में आप गर्मी में मूली की खेती अच्छे से कर सकते हैं, खेत की तैयारी कैसे करेंगे, बीज कितना लगेगा, सिंचाई कब कब और कैसे देनी है, खाद प्रबंधन कैसे देना है, और मूली में लगने वाले जो खतरनाक रोग हैं जैसे कि पत्ती छेदक, लट रोग, रस चूसक कीट, इन सब से कैसे निपटना है और इन सब से निपटने के बाद एक सफल उत्पादन लेके कैसे आना है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। साथ ही अगर आप Agri Akash चैनल में पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम आपके लिए खेती बाड़ी से जुड़ा हुआ कंटेंट बनाते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, गर्मी में मूली की खेती करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इस यहाँ पे आपको समय समय पे ज़्यादा देख रेख करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि जब मूली का रेट जो ज़्यादा होता है उस समय इसकी आपूर्ति कम होती है, तभी रेट ज़्यादा होता है। सबसे पहले बात करेंगे कि गर्मी में कौन-कौन सी मिट्टी है जिसमें कि आसानी से मूली की खेती की जा सकती है। किसान भाइयों, मूली को कई तरह की मिट्टियों में उगाया जा सकता है। ध्यान रखें जो मिट्टी है वो पानी सोखने की अच्छी क्षमता हो और मिट्टी में भुरभुरापन होना चाहिए, ठोस नहीं होनी चाहिए, ककरीली पथरीली नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जहाँ पे ककरीली और पथरीली मिट्टी होती है, बहुत ज़्यादा ठोस मिट्टी होती है, ऐसी जगह पे किसान भाई जो है मूली की जड़ें हैं वो अच्छे से विकास नहीं कर पाती हैं। और मिट्टी का जो पीएच मान है वो पाँच दशमलव पाँच से लेकर के छः दशमलव आठ तक का जो मिट्टी का पीएच मान होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपकी जो मिट्टी है उसमें कंकरीली और पथरीली है, उसमें कंकड़ और पत्थर ज़्यादा मात्रा में है, तो आप वहाँ पे खेती ना करें। बाकी अगर आप दोमट मिट्टी सबसे अच्छी होती है, बलुई मिट्टी भी इसके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, बाकी अन्य तरह की मिट्टियों में आप भी कर सकते हैं। ध्यान रखें अम्लीय और क्षारीय मिट्टी में खेती इसकी ना करें, क्योंकि वहाँ पे आप इसका सफल उत्पादन नहीं ले पाएंगे। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि खेत की तैयारी कैसे करनी है। किसान भाइयों, जब आप गर्मी में मूली की खेती कर रहे हैं तो उस समय आपको पहली जुताई जो है वो मिट्टी पलटने वाले हल से करनी चाहिए। पहली जुताई जब मिट्टी पलटने वाले हल से करते हैं किसान भाइयों, तो उससे एक फ़ायदा होता है कि जो हमारी नीचे की मिट्टी है ऊपर चली जाती है और ऊपर की जो मिट्टी है नीचे चली जाती है। इसका फ़ायदा ये होता है कि मिट्टी में अच्छी रंध्रता आती है और जो मिट्टी है हमारी उसमें हवा का संचार होता है, जिससे कि उत्पादन शक्ति जो है वो बढ़ती है। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि जुताई कब और कैसे करनी चाहिए। पहली जुताई आप मिट्टी पलटने वाले हल से करें, उसके बाद दो से तीन जुताई कल्टीवेटर के साथ करें और आखिरी जुताई आपको रोटावेटर के साथ करनी है। इतने में जो आपकी मिट्टी है वो काफ़ी भुरभुरी हो जाएगी। अगर आपकी मिट्टी भुरभुरी नहीं हो रही है तो आप अपनी हिसाब से एक दो जुताई और कर सकते हैं। किसान भाइयों, उसके बाद हमें यहाँ पे दो चीज़ें करनी है। सबसे पहला होता है, कुछ किसान भाई क्यारियों में करते हैं मूली की बुआई, जो कि ठीक है, लेकिन अगर आप मेड़ विधि से करते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो आप ज़्यादा फायदे में होंगे। मेड़ विधि से किसान भाइयों क्या फ़ायदे होते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं मूली की खेती मेड़ विधि से, जब हम मेड़ विधि, जिसको कि बेड विधि भी कहा जाता है, जब हम इस तरीके से करते हैं तो जड़ जो है वो काफ़ी तेज़ी से विकास करती है। पानी की अगर बारिश होती, ज़्यादा सिंचाई भी हो जाती है या फिर बारिश हो जाती है, फिर भी हमें कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। जबकि क्यारी में ये चीज़ें जो है जड़ भी अच्छे से जल्दी से नहीं विकास कर पाती, समय लेती है और जो पानी लगने की समस्या है उससे भी थोड़ा कम बचाव होता है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप बेड विधि से यानी मेड़ बना के ही मेड़ पे उसकी बुआई करें। किसान भाइयों, और अब हम बात करते हैं कि इसकी बुआई कैसे करें। किसान भाइयों, जब आप मेड़ बना लें या फिर बेड बना लिया आपने, या फिर अगर आप छिड़काव विधि से कर रहे हैं, अगर आप क्यारी में बुआई कर रहे हैं तो आप छिड़काव विधि से बुआई कर रहे हैं, यानी हाथ में बीज लेकर के आप छिड़काव से बो सकते हैं। इससे नुकसान क्या होता है किसान भाइयों, कहीं पे बीज हाथ से ज़्यादा पड़ जाता है, कहीं पे कम पड़ जाता है। इससे कहीं कहीं पे ज़्यादा बीज गिरने से पौधे पतले पतले हो जाते हैं, कहीं पे जो है ज़्यादा बीज नहीं गिरता, कम बीज गिरता है, जैसे नुकसान होता है। इससे बचने के लिए किसान भाइयों आपको हाथ से बुआई करनी चाहिए, लाइन से और लाइन से, यानी आपको पर पौधा जो है वो हाथ से अगर आप बुआई करते हैं तो आप काफ़ी ज़्यादा अच्छा बुआई कर सकते हैं, या फिर आप जो बीज बोने की मशीन है उसका भी सहारा ले सकते हैं। उसके लिए किसान भैया आपको जो है वो अगर हम एक एकड़ खेती की बात करें तो एक एकड़ खेती के लिए आपको चार से पाँच किलो तक बीज की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये बीज हमें कैसे बोना है किसान भैया वो भी समझ लीजिए आप। किसान भैया हमें जो है वो लाइन से लाइन की जो दूरी रखनी है, यानी जो बेड से बेड की दूरी है वो हमें 40 से 45 सेंटीमीटर की रखनी है। और जब हम बुआई कर रहे होंगे तो पौधे जो पौधे की दूरी है वो सात से लेकर के सात दशमलव पाँच या आप सात से आठ सेंटीमीटर भी रख सकते हैं एक पौधे से दूसरे पौधे की दूरी। और लाइन से जो लाइन की दूरी होगी या जो बेड से बेड की दूरी होगी वो 40 से 45 सेंटीमीटर की होगी। अब आपके मन में ख्याल आ रहा होगा कि बेड पे हम जो मूली की बुआई कर रहे हैं उसको कितनी गहराई में बोना चाहिए, क्योंकि किसान भैया होता क्या है, अगर हम ज़्यादा ऊपर बो देंगे तो गर्मी में टेम्परेचर ज़्यादा होता है, जो ऊपर की मिट्टी है उसकी नमी बहुत जल्दी चली जाती है। अगर आप बहुत ज़्यादा ऊपर बीज की बुआई करेंगे फिर भी आपका जमाव नहीं होगा, बहुत ज़्यादा नीचे कर देंगे फिर भी जमाव नहीं होगा। आपको एक सही निश्चित दूरी पे बीज की बुआई करनी है। किसान भाइयों आपको बीज को डेढ़ सेंटीमीटर की गहराई में बोना चाहिए, इससे जो आपका बीज है वो गर्मी में बहुत सही तरीके से जर्मिनेशन करता है। किसान भाइयों अब बात आती है कि हमें उसमें कौन-कौन सी खाद डालनी चाहिए। किसान भाइयों सबसे पहले जब हम बुआई कर रहे हों किसान भाइयों उस समय हमें उसमें कौन सी खाद डालनी है। किसान भाइयों गर्मियों में क्या होता है कि बीज होते हैं, खासकर जैसे मूली का बीज है, इनका जमाव कम होता है। उससे बचने के लिए किसान भाइयों हमें बुआई के साथ एक चीज़ करनी है। सबसे पहले जब आप बुआई करने जा रहे हैं मूली की, आखिरी जुताई के पहले आप उसमें एक एकड़ की फसल में किसान भाइयों 50 किलो आपको लेना है दस छब्बीस छब्बीस एन पी के। किसान भाइयों, जो दस छब्बीस छब्बीस एन पी के होता है, इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम तीनों भर होते हैं मात्रा में। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम तीनों होते हैं, इसलिए आपको इसको 50 किलो ले लेना है और ह्यूमिक एसिड ले लेना है 500 ग्राम। ह्यूमिक एसिड जो पौधा है वो अच्छे जमाव करेगा और अच्छा ग्रोथ लेके आएगा। तो ये, ये दोनों खादें आप आखिरी जुताई के समय मिट्टी मिला दें, उसके बाद उसमें आप बेड बना करके जैसे मैंने आपको बताया आप उसकी बुआई कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात आती है कि इसकी उन्नत किस्में कौन सी हैं। किसान भाइयों ध्यान रखें, जब आप मई जून के महीने में मूली खेती कर रहे हैं तो आप केवल व केवल हाइब्रिड किस्मों का ही चुनाव करें, आप देसी किस्मों का चुनाव ना करें, आप परंपरागत किस्मों का चुनाव ना करें। इससे जो है जमाव अच्छा नहीं होता, जमाव हो भी गया तो उत्पादन अच्छा नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं कि मूली कौन उन्नत किस्में हैं ये आपको जानकारी चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, मूली की खेती में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट में आपको मूली की हाइब्रिड किस्मों के बारे में जानकारी मिल जाएगी, मूली में लगने वाले रोग के बारे में जानकारी मिल जाएगी और तरह की आपको मूली फसल पे लगभग आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, जिससे आप देख करके अच्छी से समझ सकते हैं कि मूली की खेती कब और कैसे की जा सकती है। किसान भाइयों, अब हम लौटते हैं टॉपिक पे। किसान भाइयों, हमने उसकी बुआई भी कर दी, अब हमें उसकी सिंचाई कैसे करनी है। किसान भाइयों, गर्मी में मूली की खेती की जो सिंचाई है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो आप अपना नुकसान कर सकते हैं। कब सिंचाई करनी है, कैसे सिंचाई करनी है, वो चीज़ भी आपको समझनी चाहिए, जो मैं आपको अब बताने वाला हूँ। किसान भाइयों, जैसे ही हम मूली की बुआई करें उससे चार से पाँच दिन बाद हमें उसकी पहली सिंचाई कर देनी चाहिए। और बाकी जो है आप, आपकी मिट्टी कैसी है, जलवायु कैसी है, उस हिसाब से आप उसकी सिंचाई करते रहें। किसान भाइयों, गर्मियों में आमतौर पर आपको छः से सात दिन पे अंतराल पर मूली की सिंचाई करते रहना चाहिए। बहुत ज़्यादा सिंचाई ना करें, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा सिंचाई कर देते हैं तो जो जड़ें हैं, जड़े के पास में जो बाल होते हैं यानी रेशे होते हैं, जैसे आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, जो रेशे हैं जड़ के आसपास, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इससे जो है किसान भाइयों, वो देखने में आपको जो मूली है वो ख़राब लगती है और उसका जो किसान भाइयों तीखापन है वो भी अच्छा नहीं रहता है, इसलिए आप उसको ज़्यादा सिंचाई ना करें। अगर आपकी जो किसान भाइयों मूली की खेती गर्मी में कर रहे हैं तो आपको कटाई से पहले हल्की सिंचाई करें, यानी जब आप देखें कि आपकी जो फसल है वो कटाई पे आने वाली है, तैयार होने वाली है, तो उस समय आप जैसे सामान्य सिंचाई करते हैं उससे कम सिंचाई करें। इससे क्या होगा कि जो आपकी मूली हो काफ़ी अच्छे से तीखी भी होगी और उसकी जो दुर्गंध है वो भी कम हो जाएगी। तो जब आप अपनी मूली खाएंगे तो आप देखेंगे कि दुर्गंध भी कम है और तीखी भी अच्छी है और रेशे भी नहीं ज़्यादा हैं, जड़ का विकास भी काफ़ी अच्छे तरीके से हो रहा है और आप एक अच्छा उत्पादन लेके आ रहे हैं। किसान भाइयों, अब होता क्या है कि जैसे जो हमारी फसल है जब वो 10 से 15 दिन की होती है उस समय हमें उसमें क्या करना है। किसान भाइयों, गर्मियों में रस चूसक कीट दौड़ जाता है और मूली में लट रोग काफ़ी तेज़ी से फैल जाता है। इसके जो लक्षण होते हैं, पत्तियों पे काले पीले निशान होने लग जाते हैं, यानी जो पत्तियां हैं आपकी वो काली पीले होने लग जाती है, पत्तियों में छेद होने हो जा शुरू हो जाते हैं। ये सब समस्याएं आपको देखने को मिलती है। किसान भाइयों, इन चीज़ों से बचने के लिए आपको किसान भाइयों आपको लेना है निम्बेसिडिन। निम्बेसिडिन नाम की दवा आती है, दो एम एल लेना है और धानुस्टीन आता है जिसमें कार्बेंडाजिम पचास परसेंट डब्ल्यू पी होता है, यानी आपको लेना है निम्बेसिडिन दो एम एल, कार्बेंडाजिम पचास परसेंट डब्ल्यू पी आपको लेना है। इसको आपको एक लीटर पानी में घोल करके अपनी जहाँ पे आपकी फसल पे ये दिखाई दे रहे हैं रोग, वहाँ पे आप इसका छिड़काव कर दीजिए अगर थोड़ी दूर पे है। अगर आपका जो फसल है वो पूरे एक एकड़ फसल में ये समस्या आनी शुरू हो रही है तो उसमें आपको लेना है 200 सौ एम एल निम्बोसिडिन की दवा आती है और कार्बेंडाजिम 50 परसेंट डब्ल्यू पी आपको लेना है 200 ग्राम। इन दोनों को आपको मिक्स कर लेना है दो फिल्टर पानी में और अपनी फसल पे छिड़काव कर देना है, जिससे कि जो हमारी फसल है वो काफ़ी अच्छा उत्पादन लेके आएगी और उस पर किसी तरह का रोग नहीं रहेगा। किसान भाइयों, साथ ही आपको एक चीज़ और करना है, जब आपकी जो किसान भाइयों फसल है वो 10 से 15 दिन की स्थिति पे हो, उस समय पौधे में जड़ बन रही होती है और जड़ का विकास होने ही वाला होता है, तो आपका जो जड़ है वो काफ़ी अच्छे तरीके से विकास करे। उसके लिए मैं आपको यहाँ पे एक टिप्स देना चाहूँगा। किसान भाइयों, मूली की अच्छे से बढ़वार हो, इसके लिए आपको पौधे भी अच्छे से तरीके से विकास करें, पौधा भी अच्छे से विकास करें, जड़ भी अच्छे से विकास करें और पत्ते भी अच्छे से विकास करें। उसके लिए किसान भाइयों आपको लेना है तेरह चालीस तेरह एन पी के एक किलो लेना है आपको और 100 ग्राम उसमें आपको लेना है सूक्ष्म पोषक तत्व। तो किसान भाइयों, इसको आपको दो फिल्टर पानी में घोलना है और अपनी पूरी फसल पे स्प्रे कर देना है। और उसके बाद किसान भाइयों आप देखेंगे कि आपको जो पौधा है जड़ भी अच्छे से विकास कर रही है, पत्ता भी अच्छे से विकास कर रहा है और उस पर किसी तरह के रोग और कोई समस्या नहीं है। आप अपनी फसल पे आठ से दस दिन पे फफूंदनाशक दवा का छिड़काव करते रहें, यानी आप कार्बेंडाजिम पचास परसेंट डब्ल्यू पी का हर आठ से दस दिन पर छिड़काव करते रहें। आपकी जो मूली की फसल है वो चालीस से पैंतालीस दिन में बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो जाएगी और आप एक एकड़ मूली की खेती करके एक बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो में कोई ऐसा आपका सवाल है जो कवर नहीं हुआ है तो आप वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। और वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए खेती बाड़ी जुड़ा हुआ कंटेंट बनाता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।